Hello guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ की मैथ्स की एनसीईआरटी। तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज 12.1 का क्वेश्चन नंबर फोर्थ। तो पिछली कुछ वीडियोस से हम पढ़ते आ रहे हैं चैप्टर नंबर 12 जिसका नाम है एरिया रिलेटेड टू सर्कल्स। तो अभी हम फोर्थ क्वेश्चन करेंगे इस वीडियो में। फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड मैं करवा चुकी हूँ, अगर आपको वो देखने हैं तो मैं playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्थ की। तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ। ये क्या कहता है? The wheels of a car are of diameter 80 centimetre each. तो कार के जो व्हील्स हैं वो क्या होते हैं? सर्कल होते हैं। तो यहाँ पे एक सर्कल बना दिया, उसका डायमीटर दे रखा है 80 सेंटीमीटर। डायमीटर क्या है? 80 सेंटीमीटर। तो रेडियस क्या होता है? डायमीटर का हाफ। तो ये आ गया 40। रेडियस क्या आ गया हमारा? 40 आ गया। इट मीन्स हमारा रेडियस क्या है? 40 है। अब इसको मैं क्या कर देती हूँ, साफ सुथरा लिख देती हूँ। तो मैंने यहाँ पे साफ सुथरा लिख दिया है। एक सर्कल है जिसका रेडियस क्या है? 40 है। उसने बोला है अब how many complete revolutions does each wheel make in 10 minutes when the car is traveling at a speed of 66 kilometer per hour. तो इसने बोला है एक कार है, कार की स्पीड क्या है? 66 kilometre per hour. It means वो एक आवर में 66 किलोमीटर क्या है, कवर कर रही है। तो उसने बोला है कि 10 मिनट्स में जो व्हील है वो कितना नंबर ऑफ रिवॉल्यूशंस ले रही है। ये क्वेश्चन सुनने में डिफिकल्ट लगता है लेकिन करने में बहुत इजी है अगर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता हो। कॉन्सेप्ट क्या है मैं आपको बताती हूँ। देखो, मान लो आपके पास टेन रुपीज़ है, आपके पास है टेन रुपीज़ और आपको बोला गया है कि आप टॉफ़ी खरीद के आओ और एक टॉफ़ी की कीमत क्या है, टू रुपीज़ है। तो आप कितनी टॉफ़ी खरीद के लेके आओगे? पहले पॉज करो वीडियो को और आंसर सोचो। आंसर क्या है, आप कितने लेके आओगे? पांच टॉफ़ी लेके आ पाओगे। कैसे? इधर देखो, आपने दुकानदार से क्या खरीदा? एक टॉफ़ी खरीदी, ये एक टॉफ़ी है, आपके दो रुपये खर्च हो गए। फिर आपने एक और टॉफ़ी खरीदी, आपके दो रुपये खर्च हो गए। फिर आपने एक और टॉफ़ी खरीदी, आपके दो रुपये खर्च हो गए। तो यहाँ पे हो गए टू फोर सिक्स, छः छः रुपये ख़त्म हो गए अब तक। फिर आपने एक और टॉफ़ी खरीदी, तो सिक्स प्लस टू आपके एट रुपीज़ ख़त्म हो गए। फिर आपने एक और टॉफ़ी खरीदी, आपके कितने रुपए खर्च हो गए? एट प्लस टू टेन, तो आपके टेन रुपीज़ क्या हो गए? खर्च हो गए। तो आप ऐसे निकालोगे, इसका एक शॉर्ट कट मैं बताऊं तो क्या होगा, आपके पास टोटल कितने रुपीज़ हैं? टेन रुपीज़। एक टॉफ़ी की कीमत क्या है? दो रुपये। अगर मैं इन दोनों को डिवाइड कर दूं, टेन को डिवाइड किया टू से तो कितना आया? फाइव, तो आप पांच टॉफ़ी खरीद पाओगे। सेम मैं आपको एक और एग्जांपल करके बताती हूँ। आपके पास एक थ्रेड है, ये अब मैं पेरीमीटर के एग्जांपल से लेके चल रही हूँ। आपके पास एक थ्रेड है, इस थ्रेड की लेंथ क्या है? टू, और मुझे बोला गया है कि मुझे एक थ्रेड बना के दो जिसकी लेंथ क्या है? टेन है, लेकिन इन थ्रेड्स की हेल्प से दस लंबाई का थ्रेड बनाना है इन छोटे छोटे थ्रेड्स का यूज़ करके। तो आपने क्या करा, एक थ्रेड लिया, ये आपकी टू लेंथ कवर हो गई है। फिर आपने यहीं से कंटिन्यू करा दूसरे थ्रेड से, मैं यहाँ पे कट लगा दी तो आपको पता चलता रहे। फिर एक दो, तो कितने कवर हो गए आपके? दो धागे कवर हो गए, ये फर्स्ट धागा, ये सेकंड धागा। फिर आपने एक और धागा यूज़ करा, तीन धागे यूज़ करा, तो आपने कितनी लेंथ बना ली? दो चार छः। फिर आपने एक और थ्रेड यूज़ करा तो लेंथ कितनी हो गई? टू फोर सिक्स एट। फिर आपने एक और धागा यूज़ करा, पांचवा धागा यूज़ करा, तो कितना हो गया? Two four six eight ten. तो इट मीन्स आपने कितने धागे यूज़ करे? पांच। तो कभी भी ऐसी सिचुएशन आए तो आप ये सब करो, इससे बढ़िया आप क्या कर लो, डिवाइड कर लो। डिवाइड करके आपका क्या होगा, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। तो सेम यही रूल हम क्या करेंगे, इसमें अप्लाई करेंगे। देखो ऊपर क्या है, टोटल मनी, ठीक है, और नीचे क्या है, एक टॉफी की कीमत। तो इससे आपको क्या पता चल गया डिवाइड करने से कि आप इस रुपए से कितनी टॉफी खरीद सकते हो, पांच टॉफी खरीद सकते हो आप। तो सेम यही रूल अप्लाई करेंगे हम इस व्हील वाले क्वेश्चन में भी। तो कैसे करेंगे देखते हैं। इसको मैं रब कर देती हूँ। तो देखो इसमें मुझे बोला गया है एक व्हील है, उसकी रेडियस क्या है, फोर्टी है। मैंने अभी आपको बताया था डायमीटर दे रखा है, डायमीटर का हाफ क्या होता है, रेडियस। तो एटी का हाफ फोर्टी आ गया, फोर्टी सेंटीमीटर मेरा रेडियस है। अब रिवॉल्यूशन से आपका क्या मतलब है, रिवॉल्यूशन से यह मतलब है, अगर आपको रटना है, वैसे रटना तो नहीं चाहिए, बट रिवॉल्यूशन का मतलब है यहाँ पे पेरीमीटर। देखो कैसे, अब इधर देखो, मान लो मैंने एक सर्कल यहाँ से स्टार्ट करा और ये रहा मेरा ग्राउंड, तो ये पार्ट ग्राउंड को टच करते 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 यहाँ पे आ जाए तो मेरा एक रिवॉल्यूशन हो जाएगा। नहीं समझ आया? फिर से समझाती हूँ। मैंने मान लो ये सर्कल का धागा तोड़ दिया और इसको सीधा कर दिया, तो ये धागा, ये ग्राउंड है, एक बार टच कर गया ग्राउंड को तो वो क्या हो गया, वन रिवॉल्यूशन हो गया है। मतलब ये जो व्हील है वो क्या होगा, पहले ये यहाँ पे टच होगा, फिर इस पॉइंट को टच करेगा, फिर ऐसे से करते करते पूरा रिवॉल्यूशन लेगा और पूरा सर्कल क्या होगा, इस पर टच होगा। जब ऐसा एक बार हो जाए उसे वन रिवॉल्यूशन कहते हैं। तो वन रिवॉल्यूशन कब पूरा होगा, जब वो पूरा एक पैरीमीटर घूम जाएगा। वो वन रिवॉल्यूशन कब कंप्लीट होगा, जब वो एक राउंड मार दे। और एक राउंड किसके बराबर होगा, पेरीमीटर के बराबर होगा, क्योंकि सर्कल का जो ये बाहर ये क्या है, इसको हम पेरीमीटर ही तो बोलते हैं। तो जब ये एक बार टच जाएगा तो एक रिवॉल्यूशन। तो हमें पता चल गया रिवॉल्यूशन क्या है, पेरीमीटर है। वन रिवॉल्यूशन किसके बराबर है, पेरीमीटर ऑफ सर्कल। तो पेरीमीटर क्या होता है सर्कल का, टू पाई आर. आर की वैल्यू क्या है यहाँ पे, फोर्टी। यहाँ मैं इसको सॉल्व नहीं कर रही हूँ क्योंकि हम डिवाइड में ले जाएंगे इसको, वहाँ काटा पीटी करना ईजी होगा। यहाँ पे पाई की वैल्यू भी डाल देते हैं, two into twenty two by seven into forty. तो मेरा ये आ गया पेरीमीटर ऑफ सर्कल, जो कि बराबर है वन रिवॉल्यूशन के। अब देखो, अब हमें नेक्स्ट क्या निकालना है, हमें हमेशा चाहिए टोटल डिस्टेंस, यहाँ पे कितना डिस्टेंस होगा और यहाँ पे कितने रिवॉल्यूशन चाहिए, यही तो निकालना है हमें कि कितने रिवॉल्यूशन लगेंगे। तो हमने एक रिवॉल्यूशन तो निकाल दिया, ये रहा। अब हमें निकालना है टोटल डिस्टेंस। तो टोटल डिस्टेंस क्या होगा, टोटल डिस्टेंस दिया हुआ है 66 किलोमीटर। अब देखो ये किलोमीटर में है और जो ये ऊपर वाला चल रहा था वो क्या चल रहा था, सेंटीमीटर में चल रहा था, क्योंकि 40 क्या है, सेंटीमीटर है। तो इसको भी हम क्या कर देंगे, सेंटीमीटर में चेंज कर देंगे। तो किलोमीटर को पहले क्या करेंगे, मीटर में चेंज करेंगे। एक किलोमीटर में थाउजेंड मीटर होते हैं, अब क्या करेंगे, मीटर में आ गया, अब इसको सेंटीमीटर में करेंगे। एक मीटर में क्या होता है, हंड्रेड सेंटीमीटर में। अब देखो क्या हो गया, ये भी सेंटीमीटर में आ गया, ये भी सेंटीमीटर में आ गया। हमें निकालना था नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस, वो किसके बराबर होंगे, टोटल डिस्टेंस, और यहाँ पे क्या आएगा, पेरीमीटर ऑफ सर्कल। और आप इसको ये भी कह सकते हो distance covered by wheel in one revolution, मतलब जो कार का पहिया है वो एक रिवॉल्यूशन में कितना डिस्टेंस कवर कर रहा है, वही तो हमारा पेरीमीटर है। इसलिए मैंने क्या करा, दोनों को एक एक करके निकाल दिया ताकि मैं इस फॉर्मूले में रख सकूं, इसलिए मैंने दोनों को सेम यूनिट में रखा हुआ है। तो अब क्या करेंगे, वैल्यू पुट कर देंगे। तो वैल्यू पुट करते हैं, तो पहले इसको मैं क्लीन अप कर देती हूँ। अब मैंने इसको क्या कर दिया, साफ तरीके से लिख दिया है। अब बस वैल्यू पुट करनी है। टोटल डिस्टेंस क्या निकाला था हमने, ये हमारा क्या था, टोटल डिस्टेंस था 66 किलोमीटर था, उसको हमने क्या कर दिया, सेंटीमीटर में चेंज कर दिया था। और distance covered in one revolution, it means perimeter of circle, तो हमने वो क्या निकाला था, 40 सेंटीमीटर। अब देखो जो न्यूमरेटर है वो फ्रैक्शन में नहीं है, डेनोमिनेटर फ्रैक्शन में है, तो पहले तो दोनों को फ्रैक्शन में लेके आओ। तो सबके नीचे मैंने क्या लगा दिया, वन लगा दिया। तो यहाँ पे भी क्या कर देंगे, वन लगा देंगे। यहाँ पे भी क्या कर देंगे, वन लगा देंगे। न्यूमरेटर भी फ्रैक्शन में, डेनोमिनेटर भी फ्रैक्शन में। तो इसमें हम क्या करेंगे, ऊपर वाले को सेम लिखेंगे, ऊपर वाले को सेम लिख दिया। आप क्या करेंगे, डेनोमिनेटर को रेसिप्रोकल कर देंगे, into one upon two, seven upon twenty two into one by forty centimetre. अब हम क्या करेंगे, काटा पीटी करेंगे। तो क्या बचा यहाँ पे, three into two fifty into five into seven. अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, देखते क्या आता है। तो इनको मल्टीप्लाई करने पे आता है टू सिक्स टू फाइव ज़ीरो, लेकिन ये हमारा फाइनल आंसर नहीं है। क्यों नहीं है, आप देखो, ये इतने नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन लेता है वन आवर में, लेकिन मुझसे पूछा गया था कि ये टेन मिनट्स में कितने लेता है। तो ये आया हमारा number of revolution taken by a wheel in one hour. तो ये हमारा ये आया है, मुझे निकालना है टेन मिनट। तो वो कैसे निकालेंगे देखते हैं। तो मैं इसको रब कर देती हूँ। तो अब देखो, मुझे बोला गया था टेन मिनट्स का निकालो, मैंने अभी कितने का निकाला है, वन आवर का। तो वन आवर में नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन थे two six two five zero revolutions. तो वन आवर को मैं लिख सकती हूँ सिक्सटी मिनट्स, सेम यहाँ लिख दिया two six two five zero revolutions. अब देखो मुझे यहाँ पे लाना है, मुझे लाना है यहाँ पे टेन, अभी यहाँ पे क्या है सिक्सटी। तो इसको क्या करेंगे, पहले वन बना देंगे। तो इसको वन बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा। तो यहाँ मैंने सिक्सटी से डिवाइड कर दिया, लेकिन अगर लेफ्ट हैंड साइड में करा है तो राइट हैंड साइड में भी करना पड़ेगा, तो मैंने यहाँ पे भी कर दिया। तो ये तो आ गया वन। तो वन मिनट में इतने नंबर ऑफ रिवॉल्यूशंस लिए हैं। अब देखो मुझे यहाँ पे क्या लाना है, टेन। तो ऐसा क्या करूँ यहाँ पे टेन आ जाए, तो क्या करूँगी, टेन से मल्टीप्लाई कर दूंगी, टेन इंटू वन। अब यहाँ मल्टीप्लाई किया लेफ्ट हैंड साइड तो राइट हैंड साइड भी करना होगा, तो यहाँ पे भी टेन से मल्टीप्लाई कर दिया। Revolutions ten into one ten, ten minute में उसने कितने रिवॉल्यूशंस लिए हैं, इतने। अब देखो क्या करेंगे, काटा पीटी करेंगे, जीरो से जीरो गया। अब इसको डिवाइड करेंगे सिक्स से, तो सिक्स से डिवाइड करेंगे, मैं आपको करके ही दिखा देती हूँ। सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, टू बचा। फिर आप ट्वेंटी टू के लिए करेंगे, सिक्स थ्री जा एटीन, यहाँ बचा फोर। अब आएगा सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, अब यहाँ बचा थ्री, यहाँ बचा जीरो, सिक्स फाइव जा थर्टी, तो ये आ गया फोर थ्री सेवन फाइव।
रिवॉल्यूशंस। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको बिल्कुल डिटेल में बताया है ताकि आपको पता हो हर स्टेप जो इस सॉल्यूशन का है उसमें क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है। ये क्वेश्चन बिल्कुल रटना मत कि डिवाइड करना है, नहीं, आपको समझना चाहिए कि क्यों आप इसको डिवाइड कर रहे हैं। इसलिए मैंने आपको बिल्कुल बेसिक एग्जाम्पल से बताया, रियल लाइफ एग्जाम्पल से बताया और देन ये आपको क्वेश्चन डिटेल में सॉल्व करवाया। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर ज़रूर बताना। तो इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको सबको समझ आ गया होगा। Thanks for watching.